बाबू गेनू। आप सभी को इस बात की जानकारी तो होगी कि गांधी द्वारा वर्ष 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन और स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत की गई थी, लेकिन क्या आप जानते हैं कि स्वदेशी क्रांति के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? उन क्रांतिकारी सेनानी का नाम है बाबू गेनू सैद। आज हम जानेंगे उन्हीं बाबू गेनू के बारे में जिनके बलिदान दिवस को स्वदेशी दिवस के रूप में मनाया जाता है। बाबू गेनू का जन्म 2 जनवरी 1908 को महाराष्ट्र राज्य के पूना जिले में हुआ था। परिवार की आर्थिक स्थिति कमजोर होने एवं पिता की मृत्यु होने के कारण बाबू गेनू मां के साथ मुंबई में काम की तलाश में आ गए और जल्दी ही उन्हें उसी कपड़ा मिल में काम मिल गया जहां उनकी मां मजदूरी करती थी। बाबू बचपन से ही कुशाग्र बुद्धि के थे। उन्हें एक बार पढ़ते ही उन्हें सारी बातें समझ में आ जाती थी, लेकिन आर्थिक संकटों के कारण वो कभी स्कूल नहीं जा सके। गेनू अब बड़े हो चुके थे और अब उनकी मां गेनू का जल्दी से जल्दी विवाह करना चाहती थी, परंतु गेनू का मन तो भारत मां की सेवा के लिए तड़प रहा था, इसलिए उन्होंने विवाह करने से मना कर दिया और वो मुंबई चले गए। इसी बीच बाबू गेनू कांग्रेस के वॉलंटियर बन गए और तानाजी पाठक दल में सम्मिलित हो गए। बाबू गेनू वडाला के नमक पर छापा मारने वाले स्वयंसेवकों के साथ शामिल थे, लेकिन वो पकड़े गए और उनको कठोर कारावास का दंड दिया गया। जब बाबू गेनू यरवदा जेल से छूटे तो मां से मिलने गए, तब अन्य लोगों से अपने वीर पुत्र की प्रशंसा सुनकर वे बेहद प्रसन्न हुई। वर्ष 1928 में साइमन कमीशन विरोधी आंदोलन में बाबू ने अपने संगठन के साथ बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। 3 फरवरी 1928 को बाबू ने एक बड़ा जुलूस आयोजित किया। उस दिन पूरे मुंबई सहित दिल्ली, कलकत्ता, पटना, चेन्नई आदि शहरों में भी जोरदार प्रदर्शन हुए। लाहौर के प्रदर्शनों में पुलिस लाठीचार्ज में लाला लाजपत राय घायल हो गए और उनकी मृत्यु हो गई। महात्मा गांधी के सत्याग्रह आंदोलन में बाबू गेनू भी जेल गए। 26 जनवरी 1930 को पूरे देश ने संपूर्ण स्वराज्य मांग दिवस मनाया। इस आंदोलन में बाबू गेनू ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। वो स्वदेशी के प्रखर पक्ष में थे, विदेशी मालों का बहुत विरोध करते थे। 12 दिसंबर 1930 को सत्याग्रह का दिन तय किया। मुंबई के कालादेवी रोड पर विदेशी कपड़ों से भरी लॉरियां, ट्रक आदि को रोकने का निश्चय किया गया। मुंबई के मुलजीजेठा मार्केट से विदेशी कपड़े जाने थे, जिनको रोकने की जिम्मेदारी मुंबई शहर की कांग्रेस पार्टी ने बाबू गेनू और उनके तानाजी पाठक संगठन को सौंपी। ठीक 11 बजे बाबू गेनू और उनके साथी सड़क के पास जा पहुंचे। कुछ देर में विदेशी कपड़ों से भरा एक ट्रक सड़क पर नजर आया। उस ट्रक को पुलिस ने घेर रखा था। ट्रक देखते ही गेनू के साथी रेवनकर ट्रक के सामने लेट गए। इससे ट्रक चला रहा चालक सकपका गया और उसने तेजी से ब्रेक लगाए। लेटे हुए रेवनकर से कुछ दूर पहले ट्रक रुक गया। भारत माता की जय और वंदे मातरम के नारों ने जोर पकड़ लिया। इसी बीच पुलिस ने बल प्रयोग प्रारंभ कर दिया, लेकिन साथ ही सत्याग्रहियों का जोर भी बढ़ रहा था। तभी लॉरी के सामने स्वयं बाबू गेनू आ गए। ब्रिटिश पुलिस का नेतृत्व कर रहे अंग्रेज सार्जेंट ने आदेश दिया कि लॉरी चलाओ, ये मर भी जाए तो कोई बात नहीं, पर ड्राइवर भारतीय था और उसने लॉरी चलाने से मना कर दिया।
तब उस क्रूर अंग्रेज सार्जेंट ने स्वयं लॉरी चलानी प्रारंभ कर दी। इसके बाद क्रूर सार्जेंट ने देखते ही देखते ट्रक से बाबू गेनू को रौंद डाला। ये दृश्य देखकर लोगों के दिल दहल उठे। सड़क पर खून की नदी बह गई, पूरी सड़क बलिदानी खून से लाल हो गई। सड़क पर गिरे हुए गेनू के शरीर को देखकर ऐसा लग रहा था कि मानो कोई लाल अपनी मां की छाती से लिपटा हो। उन्हें उठाकर अस्पताल ले जाया गया, पर उन्हें बचाने के सारे प्रयास विफल रहे और अंततः भारत मां के इस महान सपूत की मात्र 22 वर्ष की आयु में मृत्यु हो गई।